हेलो दोस्तो मैं हूँ करन तिवारी और आप देख रहे हैं इंट्रेक्टिव टेक हैकर तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं स्नैप चार्ट के एक न्यू फीचर्स जिसके जरिए आप जो है रोजाना एक मिलियन डॉलर तक कमा सकते हैं तो इस वीडियो में हम पूरी बात करेंगे कि कैसे कमा सकते हैं और क्या है ये न्यू फीचर्स तो चलिए हम सुरू करते हैं स्नैप चार्ट ने रोल आउट किया टिक टॉक जैसा नया फीचर्स स्पोटलाइट सौट वीडियो सेर कर सकते हैं यूजर्स अब आप स्नैप चार्ट पर सौट वीडियो बना कर सेर भी कर सकते हैं कमपनी का दावा नए फीचर्स से ज़्यादा फोलवर्स चोड़ने में मदद मिलेगी इतना ही नहीं अब टॉप यूजर्स को एक मिलियन डॉलर रोज मिल सकता है अमेरिकी मल्टी मीडिया एप स्नैप चार्ट की पैरेंट कमपनी स्नैप इंक ने सोमबार को स्पोट लाइट नाम का फीचर्स रोल आउट कर दिया इस फीचर्स के जरिए यूजर्स स्नैप चार्ट एप पर सौट वीडियो सेर कर सकते हैं या फीचर्स बाइडान्स के टिक टॉक और इंस्टाग्राम के रिल्स जैसा ही है सीधे दोस्तों को सेर कर सकते हैं आप वीडियो पहले इस पर ये सुभिधा नहीं थी कि आप जो है सौट वीडियो बना कर और किसी को सेर कर सकते हैं अब आप इसमें टिक्टॉक की तरह ही वीडियो बना कर सेर कर सकते हैं और आगे चलते हैं आगे ये बात है कि टिक्टॉक पर भारत में लग चुका था बैन आप सभी को मालूम है कि लदाक की गलवान घाटी में सिमा विवाद के बाद सरकार ने चीन के सौट वीडियो शेरिंग एप टिक टॉक पर बैन लगा दिया इसके बाद सोशल मीडिया यूजर्स ने दूसरे प्लेटफॉर्म का सहारा लिया था क्रोना काल में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यूजर्स की संख्या में भी जबर्दस्त बढ़ोत्री हुई है इसलिए ये भी है क्या का जता है स्नाप चार्ट जो ये नया फीचर्स आपको दिया है ताकि ज़्यादा स्नाप चार्ट का डाउनलोड्स बढ़े और बात करें पैसे की तो यूजर्स को हर रोज एक मिलियन डॉलर देगी कमपनी स्नाप इनक ने कहा है कि 2020 के सेश तीनों में कमपनी यूजर्स को एक मिलियन डॉलर प्रति दिन देगी यह 80 उन यूजर्स को दी जाएगी जिनकी स्नाप प्लेटफॉर्म पर टॉप पर होगी स्नाप लाइट फीचर्स को बढ़ावा देने के लिए कमपनी यह योजना लेकर आई है तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबारा ना भूलिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचे और इतना ही नहीं अगर मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में बताए कि मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा धन्यवाद मिलते हैं अगले एक नई वीडियो के साथ